जय हिंद दोस्तों, welcome to study for genius. तो देखिए दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करेंगे यहाँ पर दिल्ली पुलिस की दोस्तों न्यू वैकेंसी के बारे में। लगातार सवाल खड़े हो रहे थे कि वैकेंसी क्यों नहीं आ रही है, क्योंकि आप सभी जानते हैं दिल्ली पुलिस जो वैकेंसी थी 2020 वाली वो कंप्लीट हो चुकी है, उसका फाइनल रिजल्ट भी आ चुका है। लेकिन दोस्तों जिनका सिलेक्शन उस उस भर्ती में नहीं हो पाया था बाई चांस, या जिनकी एज नहीं हो पाई थी उस टाइम, तो दोस्तों अब उनके पास काफ़ी ज़्यादा टाइम है और दोस्तों मौका भी है। इस मौके को हाथ से बिल्कुल मत जाने दीजिएगा। चलिए दोस्तों अब स्टार्ट करते हैं, क्योंकि अब आप भी दोस्तों सहन नहीं कर पा रहे होंगे कि भाई जल्दी दिखाइए ना यार, क्यों बकवास करे जा रहे हो। तो बिल्कुल दोस्तों यहाँ पर दिखा देते हैं आप सभी लोगों के लिए फटाक से। दोस्तों इस वीडियो को लाइक तो कर दीजिए यार, आप लोगों के लिए जो आप बोलते हैं वही करते हैं, तो एक लाइक तो यार बनता है। और चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए यार। आप लोग सब्सक्राइब नहीं करते यार, पता नहीं क्या दुश्मनी है मुझसे, बहुत से लोग सब्सक्राइब नहीं करते हैं, क्योंकि मैं एकदम ऑथेंटिक न्यूज़ देता हूँ और ज़्यादा टाइम आपका लेता भी नहीं हूँ। चलिए दोस्तों यहाँ पर एक देख पा रहे हैं दोस्तों, मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए सबसे पहले ये यहाँ पर आप देख देख पा रहे हैं दोस्तों, देखिए ये चीज़ जो देख पा रहे हैं, ठीक है। यहाँ पर सत्रह दिसंबर को एक न्यूज़ आई है, इस पर मैं क्लिक करता हूँ तो मेरे सामने ये डाउनलोड का ऑप्शन आ गया, मैं इसे डाउनलोड करता हूँ। दोस्तों यहाँ पर जारी हुआ है एसएससी का कैलेंडर। अब इस कैलेंडर में दोस्तों इन फ्यूचर जो भी वैकेंसी आने वाली है वो सारी वैकेंसी यहाँ पर आपको दी गई है। दोस्तों ध्यान से देखिएगा इस वीडियो को पहले, ताकि आपको बिल्कुल समझ में आ जाए कि मैं आपसे कहना क्या चाह रहा हूँ। तो दोस्तों देखिए यहाँ पर आपको काफ़ी ज़्यादा वैकेंसी मिलेंगी, यहाँ पर दिल्ली पुलिस के साथ साथ और भी काफ़ी ज़्यादा वैकेंसी है यहाँ पर। सबसे फर्स्ट नंबर पर यहाँ पर है कंबाइंड ग्रेजुएट लेवल एग्जामिनेशन 2021 में। दोस्तों जो यहाँ पर एग्जाम है वो उसके बारे में बताया गया, लेकिन हमें इससे हमें कोई मतलब नहीं है। हमें मतलब है only SSC GD, sorry SSC GD नहीं, दिल्ली पुलिस की दोस्तों वैकेंसी से, ठीक है। दिल्ली पुलिस की भी है और एसएससी जीडी की भी है, दोनों दोस्तों वैकेंसी है वैसे तो, ठीक है। देखिए दोस्तों नंबर पाँच पर आप देख पाएंगे लिखा है recruitment of head constable ministerial in Delhi police examination 2022। दोस्तों एग्जामिनेशन का मतलब ये नहीं कि एग्जाम होगा, यहाँ पर वैकेंसी है भैया। वैकेंसी कब से आ रही है, सबसे ऊपर ऊपर देखेंगे तो यहाँ पर एक डेट है, डेट ऑफ ADBT, यानी इसका मतलब ये है कि दोस्तों आपकी जो स्टार्टिंग डेट है फॉर्म अप्लाई करने की वो कब से है और क्लोजिंग डेट क्या है और एग्जाम डेट क्या है, ये तीनों चीज़ आपको पता है। चलिए अब नंबर पाँच से स्टार्ट करते हैं। नंबर पाँच पर लिखा है भैया देखिए यहाँ पर कि आपकी जो वैकेंसी है वो सत्रह पाँच दो हज़ार इक्कीस से दो हज़ार बाईस में, सॉरी दो हज़ार बाईस में आएगी और इसके जो आवेदन है वो सोलह छः दो हज़ार बाईस तक चलेंगे, यानी लगभग एक महीने इसके आवेदन चलेंगे और इसका जो एग्जाम है वो सितंबर 2022 में किया जाएगा। अब आप समझ सकते हैं कि आपके पास एक साल से भी कम का टाइम बचा है दिल्ली पुलिस हेड कांस्टेबल की तैयारी के लिए। इसमें दोस्तों वैकेंसी काफ़ी ज़्यादा है, तीनों को अगर मैं मिलाऊं तो कम से कम दोस्तों जो वैकेंसी है वो दस हज़ार वैकेंसी मिलेंगी। तीन वैकेंसी कैसे, वो भी आपको दिखा देता हूँ। देखिए दोस्तों, नंबर फर्स्ट पर तो आपके लिए हेड कांस्टेबल की वैकेंसी हो गई। नंबर दो पर, नंबर सिक्स पर जो आती है वो है, देखिए दोस्तों, recruitment of constable driver in Delhi police examination 2022, यानी दोस्तों हेड कांस्टेबल के साथ ड्राइवर की वैकेंसी भी है। इस बार दोस्तों दिल्ली पुलिस में आपको जॉब लेनी है, चाहे ड्राइवर के पद पर चाहे हेड कांस्टेबल के पद पर, ठीक है। इसके जो आवेदन शुरू हो रहे हैं दोस्तों, कब से शुरू हो रहे हैं वो देख लीजिए। जो ड्राइवर की पद है ना, इसके जो आवेदन कब से शुरू हो रहे हैं वो मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ। ड्राइवर के जो आवेदन शुरू होंगे वो भी दोस्तों सत्ताईस छः दो हज़ार बाईस से स्टार्ट हो जाएंगे और छब्बीस सात दो हज़ार बाईस से इसके आवेदन चलेंगे, यानी इसके भी एक महीने तक आवेदन चलेंगे। और इसका एग्जाम भी दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पर आप, अक्टूबर में कराया जाएगा, यानी सितंबर में दोस्तों आपका हेड कांस्टेबल का और अक्टूबर में आपका किसका, यहाँ पर जो ड्राइवर की वैकेंसी आने वाली है दिल्ली पुलिस में उसका। तो भाई 2022 आप लोगों के लिए दिल्ली पुलिस की भरकर वैकेंसी आने वाली है, यानी आप समझ सकते हैं जो वैकेंसी नहीं आई है वो 2022 में आपको देखने को मिलेंगी। अगर आपका सपना है दिल्ली पुलिस में जाने का तो भाई बिल्कुल यार आप जा सकते हैं, ठीक है। थोड़ी तबीयत ख़राब है यार, इसलिए मैं थोड़ा सा ऐसे बोल पा रहा हूँ, सॉरी इसके लिए वैसे। और दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे थोड़ा जुकाम हो रहा है, इसलिए इसकी वजह से मैं थोड़ा सा ऐसे बोल पा रहा हूँ, ठीक है। नंबर आठ पर देखेंगे दोस्तों, sub inspector in Delhi police and central arm police force examination 2021। दोस्तों ये पेपर अगर इसकी बात करें 2021 में वैकेंसी आने वाली थी सब इंस्पेक्टर की दिल्ली पुलिस की, तो चौदह आठ दो हज़ार बाईस में इसके दोस्तों आवेदन शुरू हो जाएंगे और तेरह नौ दो हज़ार बाईस को दोस्तों यहाँ पर इसके एग्जाम क्लोज हो जाएंगे और दिसंबर बाईस में, यानी दिसंबर 2022 में इसका एग्जाम होगा, यानी एक साल बाद। समझ सकते हैं दोस्तों, एक साल बाद सब इंस्पेक्टर का एग्जाम होगा दिल्ली पुलिस में। ये दोस्तों आप लोगों के लिए तीन वैकेंसी है दिल्ली पुलिस की, अभी खत्म नहीं है भाई, यहाँ पर अभी और वैकेंसी है दिल्ली पुलिस में। देखिए एक वैकेंसी है नंबर ग्यारह पर, recruitment of M T S civilian in Delhi police examination 2022। देखिए दोस्तों ग्यारह दस दो हज़ार बाईस में इसके एग्जाम स्टार्ट होंगे और पंद्रह ग्यारह दो हज़ार बाईस तक चलेंगे और फरवरी तेईस में दो हज़ार तेईस में इसका एग्जाम होगा। तो समझ सकते हैं दो हज़ार भाई यहाँ पर मैं आप सभी को बताऊँ कि दिल्ली पुलिस की दिल्ली पुलिस की दोस्तों सारी वैकेंसी इसी में आ गई हैं, अभी खत्म नहीं हुई दिल्ली पुलिस की। और देखिए दिल्ली पुलिस की रिक्रूटमेंट ऑफ कांस्टेबल की वैकेंसी है executive male female and Delhi police examination 2022। दोस्तों देखिए नौ एक दो हज़ार तेईस में वैकेंसी आएगी इसकी और बारह दो दो हज़ार तेईस को इसके एग्जाम जो है, सॉरी एग्जाम नहीं, इसका जो ऑनलाइन अप्लाई है वो क्लोज हो जाएंगे इसका, और मई 2023 में इसका एग्जाम कराया जाएगा। यानी कांस्टेबल की जो वैकेंसी है उसकी बात कर रहा हूँ मैं यहाँ पर, ठीक है, वो 2023 में आपको देखने को मिलेगी। 22 में वैकेंसी नहीं आएगी कांस्टेबल की, लेकिन 22 में आपको हेड कांस्टेबल की, ड्राइवर की और दोस्तों सब इंस्पेक्टर की वैकेंसी देखने को मिलने वाली है दिल्ली पुलिस में। और दोस्तों नंबर 15 पर है देखिए दोस्तों एसएससी जीडी की वैकेंसी, जो कि दोस्तों आपको मिनिमम समथिंग समझ सकते हैं, एसएससी जीडी और दिल्ली पुलिस की एक साथ वैकेंसी आएगी 2023 में, यानी एक साल बाद। तो दोस्तों यहाँ पर 2022 और 2023 आपके लिए नई सौगात लेकर आए हैं। इनको दोस्तों हाथ से बिल्कुल खाली मत जाने दीजिए। और अगर आप पढ़ाई नहीं कर रहे हैं तो पढ़ाई करिए यार, बिल्कुल अच्छे से पढ़ाई कीजिए, क्योंकि भाई अगर आप पढ़ाई नहीं करोगे ना तो रियलिटी बात तो यही है, फिर से दोस्तों आप ऐसे ही कैलेंडर देखोगे एग्जाम का कि भाई कब यार कोई नई वैकेंसी आ जाए। तो इसलिए भाई उसका वेट ही ना करना पड़े, इससे अच्छा तो यही है कि एक बार तैयारी की जाए यार, एक बार, एक बार बाबू सोना को छोड़कर सब चीज़ को, मोह माया को त्याग कर, कम से कम दोस्तों ज़्यादा नहीं बोल रहा हूँ, छः महीने, छः से सात महीने आप अपने आप को पूरी तरह पढ़ाई में झोंक दीजिए, आपको पढ़ाई के अलावा कुछ नज़र ही ना आए, बस ऐसा कर दीजिए एक बार। गारंटी से बोलता हूँ, जितने भी एग्जाम एसएससी के आ रहे हैं ना इस बार, एसएससी के, चाहे एसएससी सीजीएल का एग्जाम क्यों ना हो, वो भी निकाल दोगे। ये दोस्तों बस अपने ऊपर आपको थोड़ा कंट्रोल करना पड़ेगा कि यार नहीं मुझे तो बाबू सोना से बात करनी है, नहीं यार मुझे तो वहाँ घूमने भी जाना है, नहीं यार मेरे तो मुझे तो मन नहीं लग रहा है, मैं तो यार मूवी देखने जाता हूँ, नहीं यार मुझे क्रिकेट खेलने जाना है। ये सब चीज़ अगर आप इनको बिल्कुल बंद कर सकते हैं छः महीने के लिए, छः महीने के बाद दोस्तों एक बाबू सोना नहीं चार बाबू सोना बनाओ यार, कितनी बात करो फिर यार, जॉब है आराम से, घर में सब संपन्न है, खुशी है सब, और हाँ यार लड़का जॉब पे लगा हुआ है, फिर तो बाबू सोना खुद बोलेंगे यार ले नंबर मेरा, कर लिए बात, ऐसे खुद बोलेंगे। तो ऐसे अपने आप को करें कि हाँ यार बिल्कुल, अब आप बाबू सोना से बात कर रहे हो और आपको डर भी यार मेरा तो एग्जाम आ रहा है, तो वहाँ पर वो चीज़ बिल्कुल एक समझ लीजिए इस प्रकार से है कि, कि आपका दोस्तों मन नहीं लगेगा यार इस चीज़ में। वहाँ पर सिर्फ आपको सिर्फ बाबू सोना नज़र आएगी और पढ़ाई तो आपकी कंप्लीट हो ही जाएगी यार आप एक बार जॉब लेने के बाद। तो इसलिए जो चीज़ करो सौ परसेंट दो, इसमें अपना हंड्रेड परसेंट दो, कुछ भी कर रहे हो हंड्रेड परसेंट दो, अगर पढ़ाई कर रहे हो तो हंड्रेड परसेंट पढ़ाई करो फिर यार। अगर बाबू सोना के चक्कर में पढ़ना है तो हंड्रेड परसेंट उसी करो फिर यार, फिर पढ़ाई क्यों छोड़, फिर पढ़ाई क्यों कर रहे हो? दोनों चीज़ एक साथ नहीं हो सकती हैं। जो दोनों चीज़ करते हैं ना, वो जो लोग होते हैं जो एग्जाम में निकाल देते हैं और बाबू सोना को भी रख लेते हैं, वो दोस्तों जीनियस लोग होते हैं, जो Study For Genius पर आपको मिलते हैं, ठीक है। हाँ तो दोस्तों बस यही था आज की इस वीडियो में, आपको पता चल गया होगा कि वैकेंसी आ चुकी है दिल्ली पुलिस की भी और एसएससी जीडी की भी। तो thank you दोस्तों, आज आपने इस वीडियो को कंप्लीट देखा। और सब्सक्राइब नहीं किया भाई सब्सक्राइब कर लो यार, सब्सक्राइब की कमी है काफ़ी ज़्यादा, लोग सब्सक्राइब नहीं करते हैं, पता नहीं क्या रीज़न है, और लाइक भी नहीं करते, आप तो कर दीजिए अगर लास्ट तक वीडियो देखा है तो। थैंक्स।